दोस्तों, एक रोगी आकर मुझे कहता है कि मुझे अपना वजन बढ़ाना है, अपने शारीरिक बल में मैं वृद्धि करना चाहता हूँ, शारीरिक क्षमता में वृद्धि करना चाहता हूँ और इसके लिए मैंने बहुत सी दवाइयाँ प्रयोग करके देखी हैं। उनमें से अधिकतर दवाइयों के मुझे कोई भी लाभ या तो प्राप्त होते ही नहीं हैं और अगर कोई दवा लाभ दिखाना प्रारंभ करे भी तो वह मुझे हजम नहीं हो पाती है। हमारे शरीर में इतनी ताकत नहीं रहती कि उस दवा के प्रभाव को हम सहन कर पाएँ, जिसके चलते कुछ ही दिनों में हमें उस दवा को त्यागना पड़ता है, उस दवा को बंद कर देना पड़ता है। अब एक दूसरे रोगी की बात करते हैं। वो अभी अभी एक लंबी बीमारी से निकल कर आया है, वो बीमारी कुछ भी हो सकती है और इस बीमारी के चलते उसका शरीर बहुत अधिक कमज़ोर हो चुका है, जिसके कारण ना केवल उसकी शारीरिक बल्कि मानसिक क्षमता भी क्षीण पड़ चुकी है, कमज़ोर हो चुकी है और उसे अनुभव होता है कि वो कोई भी कार्य अच्छे प्रकार से नहीं कर पा रहा है, बहुत अधिक थकान की उसे अनुभूति होती है। दोस्तों, आपको इन दोनों रोगियों में कोई सामान्य बात लगी? जी हाँ, वो सामान्य बात है शारीरिक व मानसिक कमजोरी। यूँ तो शारीरिक व मानसिक कमजोरी को दूर करने के लिए बहुत सी आयुर्वेदिक दवाइयाँ उपलब्ध हैं, बहुत से मल्टीविटामिन आदि युक्त सप्लीमेंट बाजार में मिलते हैं, पर उनकी सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि बहुत से ऐसे पुरुष या महिला हैं जो या तो इतने अधिक कमज़ोर हो चुके हैं, इतने अधिक निर्बल हो चुके हैं कि उन दवाइयों के प्रभाव को वो सहन ही नहीं कर पाते और साथ ही साथ उनका कमज़ोर पाचन तंत्र उन दवाइयों के संपूर्ण प्रभाव का लाभ भी उन्हें नहीं प्रदान कर पाता। तो ऐसे में किया क्या जाए? आज मैं आपको इसी का उपाय बताने वाला हूँ। आज मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बताने वाला हूँ जो ना केवल इतनी अधिक सौम्य है कि कोई भी इसका प्रयोग कर सकता है, बल्कि यह औषधि इतनी अधिक प्रभावशाली भी है कि अधिकतर आयुर्वेदिक चिकित्सक किसी भी बीमारी से उत्पन्न कमजोरी को दूर करने के लिए सबसे पहले इस औषधि के बारे में ही विचार करते हैं। तो दोस्तों, कौन सी है वो औषधि, क्या कुछ इसके लाभ हैं, वह अन्य महत्वपूर्ण जानकारी है इस औषधि के विषय में, चलिए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं स्वर्ण बसंत मालती की। यह औषधि एक शास्त्रीय औषधि है, भैषज रत्नावली में इसका वर्णन किया गया है। सर्वप्रथम इस औषधि के प्रमुख घटक द्रव्यों से आपको परिचित करवा देता हूं, तत्पश्चात अन्य विषयों पर हम आगे बढ़ेंगे। स्वर्ण बसंत मालती के प्रमुख घटक द्रव्य हैं स्वर्ण भस्म एक भाग की मात्रा में, मोती भस्म दो भाग की मात्रा में, हिंगुल जिसे आप सिंगरफ के नाम से भी जानते हैं तीन भाग की मात्रा में, काली मिर्च चार भाग की मात्रा में और यसद भस्म आठ भाग की मात्रा में। औषधि को बांधने के लिए व इसे सौम्य बनाने के लिए इसे ताजे मक्खन व नींबू के रस की सहायता से बांधा जाता है। हर प्रकार की कमजोरी, विशेष तौर पर किसी बीमारी के पश्चात या किसी बीमारी से उत्पन्न कमजोरी में यह औषधि बहुत ही अधिक लाभदायक रहती है।
इसी कारण बहुत से आयुर्वेदिक चिकित्सक बुखार की अवस्था में इसका प्रयोग करवाते हैं, क्योंकि आभ्यंतर शारीरिक ताकत में यह वृद्धि करती है, जिसके चलते प्राकृतिक तौर पर बुखार के कारण को हमारा शरीर स्वयं से दूर कर पाने में सक्षम हो पाता है, उससे लड़ पाने में सक्षम हो पाता है। इसके अलावा पाचन तंत्र संबंधी किसी भी प्रकार के विकार में स्वर्ण बसंत मालती बहुत ही लाभदायक परिणाम दिखाती है। पेट में अतिरिक्त गैस का बनना, पेट का फूल जाना, अफारा आना या फिर आंतों का अच्छे प्रकार से कार्य ना कर पाना जैसी समस्याओं को न केवल यह दूर करती है, बल्कि भोजन के पाचन के लिए आवश्यक पोषक रसों में भी यह वृद्धि करती है, जिसके चलते भोजन का पाचन या फिर आंतों में मौजूद आम दोष का पाचन अच्छी प्रकार से हो पाता है और इसी कारण आम दोष से पीड़ित रोगियों को भी इसका प्रयोग करवाया जाता है। न केवल वो रोगी इस औषधि के माध्यम से अपने रोग से छुटकारा प्राप्त कर पाते हैं, बल्कि यह औषधि इतनी अधिक सौम्य है कि खराब से खराब पाचन तंत्र वाला रोगी भी इसका अवशोषण उचित प्रकार से कर पाता है, जिससे शारीरिक तौर पर उस रोग से लड़ने में उसे सहायता प्राप्त हो पाती है। इसके अलावा इस रोगी का सकारात्मक प्रभाव हमारी आंतों के अलावा हमारे यकृत व प्लीहा पर भी पड़ता है, हमारे संपूर्ण पाचन तंत्र पर भी पड़ता है। उन्हें यह पूर्ण क्षमता पर अपने कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। वहीं ऐसे रोगी जो धातु क्षीणता, वीर्य के अत्यधिक पतलेपन, स्वप्न दोष आदि विभिन्न प्रकार के पुरुष यौन रोगों से पीड़ित हैं, उन्हें देखने पर अनुभव होता है कि उनकी हर धातु का क्षय हो रहा है। शरीर के नाम पर मात्र हड्डियों का ढांचा वो नजर आते हैं। हर प्रकार की औषधियाँ प्रयोग करके वो थक चुके होते हैं। तो ऐसे रोगियों के लिए भी यह औषधि किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि औषधि न केवल उनकी शारीरिक कमजोरी को दूर करने का कार्य करती है, बल्कि उनकी सप्त धातुओं को पुष्ट करने का भी यह कार्य करती है। और साथ ही साथ यह औषधि इतनी अधिक सौम्य है कि अन्य तीव्र बलवर्धक औषधियों के समान इसके दुष्प्रभाव उन्हें अनुभव नहीं हो पाते हैं और उनका शरीर अच्छे प्रकार से इस औषधि के संपूर्ण लाभ को अवशोषित कर पाता है। और सबसे विशेष बात इस औषधि की ये है कि यह औषधि धातु क्षीणता, वीर्य के अत्यधिक पतलेपन, स्वप्न दोष की समस्या में भी काफ़ी लाभदायक परिणाम दर्शाती है। केवल पुरुषों में ही नहीं बल्कि स्त्रियों में भी उनके प्रदर रोग के चलते, जैसे रक्त प्रदर या श्वेत प्रदर के चलते उत्पन्न कमजोरी में यह काफ़ी सकारात्मक प्रभाव दर्शाती है। इस औषधि का लगातार प्रयोग न केवल उनकी कमजोरी को दूर करता है, बल्कि रक्त अल्पता को भी समाप्त कर प्राकृतिक सौंदर्य स्त्रियों के निखारने का यह कार्य करता है। इन सब के अलावा यह औषधि अन्य बहुत से लाभ प्रदान करने की अपने अंदर क्षमता रखती है, मात्र अनुपान भेद की आवश्यकता है। जहां तक बात है इस औषधि के प्रयोग विधि की, तो एक एक गोली सुबह शाम साधारण तौर पर शहद या दूध के साथ प्रयोग की जा सकती है। और रही बात सावधानियों की, तो रस औषधियों में सौम्यतम औषधियों की श्रेणी में यह औषधि आती है, तो दुष्प्रभाव की संभावना लगभग ना के बराबर है, परंतु फिर भी रस औषधि होने के नाते मेरा आपको यही परामर्श रहेगा कि आप इस औषधि का प्रयोग करने का यदि विचार कर रहे हैं तो एक बार किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से अवश्य मिले, तत्पश्चात ही आप इस विषय पर आगे बढ़ें। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।